हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग जखास है ना वेरे गुड़ दोस्तों आज हम लोग क्लास 12 के एकसर साइज 2.2 चप्टर का नाम है इंवर्स टिग्नोमेट्रिक फंक्शन उसको गंटेविव करते हैं ठीक अच्छा मैंने आप लोगों को बहुत ही डिटेल में समझा दिया है कि इंवर्स टिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होता है ठीक है और मैंने बहुत ही इंपोर्टेंट कुछ फॉर्मुले भी बताए थे आपको अच्छा से पता है ना नहीं पता हो यह बहुत दिक्कत होगी ठ करते हैं ठीक ना एक्सराइस देखो ध्यान से तो देखो उसमें यह पहला कोश्चन दिया हुआ है क्या कह रहा है थ्री साइन इंवर्स एक्स माइनस पोर एक्सक्यूट ठीक और यहां पर उन्हों साफ साथ दे रहा है कि एक्स विलॉंग करता है माइनस वान वाई टू से थो स्टाइड करते हैं तो हमें क्या करना चूँए लफ साइड और राइट साइड है दोनों इक कुल होने चाहिए ठीक है रूफ कर लेते हैं तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे यहां पर दिहान से देखो मैं करता हूँ यह जो दिख रहा है ना राइट से इसको ठाता टू साइन थीटा ठीक है अब लिए साइन थीटा ठीक है अच्छा अगर आप मैं साइन को धर लाओंगा तो यह इन्वर्स हो जाएगा है ना हमने पढ़ा यह चीज़ इस इन धर आएगा तो साइन इंवर्स एक्स इस इपड़ुटू थीटा ऐसे हो गया आप ध्यान से देखो बच्छो हमने क्या किया है राइट साइड को उठाया टेकिंग आर एचस टेकिंग आर एचस ठीक तो आर एचस लेते हैं तो उसमें क्या होता बच्छो यह दिया हुगा है जी शाइन इंवर्स थ्री एक्स जेक एक्स कि देखा हम नहीं दिया ग्सकी देखां हमने लिग दिया साइन थीटा तो यह जिए 3sin थीटा माइनस पूर साइन क्यूब थीटा इतनी बाद समझ नहीं? अच्छा बेक्ची देखो यार आप लोगने क्लास 11 तने फार्मुला पड़ा था है ना? नहीं पड़ा था तो देखलो वैसे तो मालू मैं आप टो मानू साथ बढ़ेगो उसाथ ना बढ़ेगो तो कोई बाद नह साइन 3 तीटा, साइन 3 तीटा is what? 3 साइन 3 तीटा मानास 4 साइन 3 तीटा यह फार्मूला होता है तो भेया आप दियां चे देखो यह पूरी चीज भही है दियां से दिखो तो इसकी रिखा प्यारिक्षक्ट क्या लेक सकते हैं? साइन ग्लवार्ष की बन्स क्यालिक्ट सकते साइन द्रीधी टतarm यह सानि से साइन इंवर्स एसाइन से सानिवर्स उन इसन इसना और प्रक्रीट थे तया में थे टिक हम आप लिखते हैं ठ्रीटा विरो इwarming Il देखिए यही था है ना तो यह हो गया LHS is equal to RHS और यह एक्स कहां पर लॉंग करता है एक्स ब्लॉंग करता है मैंनस 1-2 से 1-2 होता है ठीक है तो यह तो इतना समझ में आया इसमें को इडाउट है क्लियर चल अच्छा अगले कोश्चन पर आते हैं सेकंड कोश्चन में देखिए बच्चो बिल्कुल फर्स्ट कोश्चन की तरह है जहां से देख लो है कि नहीं वहां पर साहिंगा इसमें कोस आ गया तो क्या दिखकते है अराम से कर सकते हैं लोग तो एक चीज़ देखो बच कोश्च थीटा तो मैं पता है बच्चो यह कोश्च इदर आएगा तो कितना हो रहाएगा यह यह सो रहाएगा कोश्च इन्वर्स एक्स इस इपल टू थीटा ठीक है इतनी बात बहुत अच्छे से ध्यान रखना अच्छा तो अब देखिए आप हमने क्या किया है यह इसम पूर्स फोर एक्स एक्स की रहाएगा बच्चो कहा लिखूंगा ना है कॉस्ट इटा और यहां पर क्यूब दी रहा है तो यहार क्यूब लगा तो फिर 3x 23 कॉस्ट थीटा तो ध्यान से देख लो यह वाला भी फार्मुला होता है यह भी बड़ा अपने इलेट में यहां इस पूरे की रिखा पर हम लिख सकते हैं कॉस्ट थीटा अब कईनल दृट तो वातलु थीटा कितना है थीटा कितना है कॉस्ट थीटा कितना है निकितना एक्स थीटा तो में अरुक्त देंगे एतना समझ मैं है थिक थर्ड कोस्चिन देखो बच्चो अब देखो विए यह सॉल्व करना है और इसके को भूना चाहिए ठीक है बाई तो अगर बच्चो आपको थोड़ा सा ध्यान होगा ध्यान से देखो इसमें कौन सा फर्मल है इसमें देखो हमने फर्मल पड़ा था टै पंपरस इंवर्स एकिस दार्व माड़् सॉल्व इस एक घंप ने को चूक यह तो एक्सलाइन को इन एक्सला थाया जोरी में है च्छाई ओ सम्आ था सyssель सेंगे झानी है भी एसमाहआ ग्याल मौना डारी आपको और वाई कितना है एक तो अगर आप इसको मुल्टिप्लाइब करो गए द्यान से देखे लो यह तो आगे है ट्वैल यह गए ट्वैलेंट टू एलेवन ठीक आप यह जो भी मेल्यों आएगी फिलाल वन से तो छोटी रहेगी वन से छोटी ही रहेगी ठीक तो हम यह आदा फा एक्स की देखा पर हो गया टू बाई एलेवन है ना प्लस वाई की देखा पर हो गया 7 अपॉन 24 ठीक है ना इतने बाद समझ माई अच्छा अपॉन वन माइनस एक्स वाई यह तू अपॉन 11 इंटू 7 अपॉन 24 ऐसे हो ठीक है चलो भाई अब इसको सॉल्व करते हैं तो यह जाए 264 यह अच्या हुआ तो यह से मिलिप्लाइब होगा यह तो दो को 14 से करेंगे तो 48 और 7 को 11 से करेंगे तो 77 इतना क्लियर अच्छा सेम टू सेम कहानी नीचे भी हो गई 1-7 तू जा 14 और इसको मिलिप्लाइब करेंगे तो वापस वही मिलेगा 264 अना ऐसे हो गया ठिक अच्छा अब देखो देहां से अब हम कहें रहे हैं इसको एड़ देखन लिपते हैं पूपर तो यह हो गया थान इंवर्स 48 प्लस 77 तो यहाच साथ पंद्रह और साथ ओचार ग्यारा और एक बारा तो यह हो यह 125 अपान 264 डिवाइड बाए ठीक है यहां पर देखो देहां से इसमें भी मैं इसका LCM लोगा हो तो यह कितना जाएगा 264 माइनस 14 तो 264 माइनस 14 अपान 264 यह बात समाज़ बाए ठीक ना LCM लिए में तो बैट देखो यह खतम हो क्या यहां पर कितना बचा तैंट अन इवर्स 125 अपान 264 माइनस करो तो यह हैगा 250 अब इसको कट करो य तो यह बार में और यह बार में कट जाएगा ना 155 टू साब 250 तो यह कितना है यह हो गया 10 इंवर्स 1 अपान 2 तो अगर आप ध्यान से देखे हमें यह ही प्रूफ करना था करना था कि नहीं तो बस बहुत आसान है बस देखो बशरते आपको फार्मूले याद होने चाहिए अगर फार्मूले याद नहीं है तो कर नहीं पाओ होगे है ना फूर्थ कोशन लेखो बच्छो देखो इसमें क्या क्या रहा है यह बिल्कुल पहले की तरह ही है इसमें बोल रहा है तो टैन अन्वर्स 1 बाई 2 प्लस टैन इंवर्स 1 बाई 7 इस इकोई टैन अन्वर्स 31 पहले में बोल टो होता है तो प्लस टैन इंवर्स वाई बन जाता लेकिन इसमें 2 अगया तो एक साइं चान इंवर्स के फॉर्म में और एक टैन इंवर्स में तो आपास में है तो में और फॉर्फ कंना है लाइंकर हम इसमें तो एल्भवा गाएंगे कोंचा ओंगर और दा форм mail और लो टार है जो हमें मालूम है हने क्या सब्सक्राइब है ठीक है यहां है मैं क्या देता हूं टूर tan inverse x, फर्मुला जो होता था tan के फॉर्म में, tan inverse is what, 2x upon 1 minus x square, यह फर्मुला पढ़ा है ठीक है, तो वही फर्मुला में यहाँ पर अप्लाई करेंगे इसमें, इसमें x ही हो गया, 1 upon 2 is a x, तो चलो भई, अप्लाई करते हैं, विजान से लीक्स की डेगाँ पर क्या आ रहा है, X की लिखा पर आ रहा है 1 upon 2 यह कितना हो जाएगा Tan Inverse 2X X की लिखा पर लिख दिया 1 by 2 upon 1 minus X स्कार 1 upon 2 का से स्कार किया तो बटा यह कितना हैगा 1 by 2 का स्कार 1 by 4 हैगा तो दारेट लिखते हैं आपर 1 by 4 ठीक है अच्छा अब आपकी जो बचा उसको आप ऐसे लिख लो यह बचा न है अब देखो अच्छो यह टू से टू का तम कितना आएगा जल्दी बताओ यह उपर तो बचा वन यहां पर देखो इसको सॉलू करेंगे तो वन माइनस वन वाई फोर करेंगे तो थ्री वाई फोर आएगा आएगा और यह फोर ऊपर चला जाएगा ठीक है तो यह हो गया प्लस टैन इंवर्स वन अपॉन से तो यह फोर यह फोर अपॉन थ्री इसको डिर्क लिए फोर अपॉन ट्री इतना अब देखो इसने फ़र से फार्मॉल लगा सकते हैं कौन सा टैन इंवर्स एक्स प्लस टैन इंवर्स वाई ठीक और एक्स वाई का मुल्टिपल क्या आएगा वन से कमी आएगा त्यां चुलेग लोग फ आगर ऐन्मड़ इंवर्स क्या फिलॉट ट्ब्रस मॅ म्हां थे घ्यानी फोल उपान स्यना अग्डिवाइड वाइश ट्रीन टू1 अपान से ठीक है इंग चलूग वाइशको करते तो इसको क्यों करें स्याना बहुत अच्छे वाटीवर्स श्म ये तोभरों तो मालूम ही है बच्चे-बच्चे को कितना होता है 21 तो यह इदर मैंटिक लाइब होदा है तो 740 प्लस त्रीट प्लस त्रीट प्लस त्रीट प्लस त्रीट यह आसान कैल्कुलेशन है आप आराम से दर सकते हैं ठीक यहां पर देखू इतना समर्च में आउगया ठीक अब दबच्च उसको जोड़ो है अठाई सो तीन कितना होगा उपर देखू तो जोड़ोगे तो यह तो आगया 31 अपान 21 नीचे देखू नीचे देखू 21 इसके निचे दाना रहा थियम दिए तो 21-4 कितना है गाएगा 71 अपान 21 तो यह 21 से 29 खतम कितना बचा यह बचा यह बचा आर इंवर्स 31 अपान 17 और आप दिखान से देखे अमें यही प्रूफ करना था ता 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 ना ता फिफ्ट कुस्च न देखू बच तो टान इंवर्स रूट 1 प्लस एकस स्कार मैनस 1 अपान एक्स ठीक अच्छा इसमें एक चीज़ देखो अगर आपको याद है जब मैंने आपको इसका इंट्रोड़क्शन पार्ट बताय था तो उसमें ट्रिक बताई थी क्या कि जब कभी भी आपको कुछ ऐसी कंडिशन इस प्लस एकसिस का ऐसे दूब करते हैं हमेसा इंटर या फिर एक ओड़ तीटा इसके जैसा है तो है कि इधा मैंट्रिय दूपर क्या तो दिया है सब बाते आपको पता होनी चाहिए ना डिटेल में और अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो फरी एक्सेसरी आपको समझ में नहीं आगी तो ज्यांसे देख लो डिस्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है तो बहुत इंपॉर्टेंट है इंवस्ट इम्मेट्री तो हम क्य इंवर्स एक्स इस इक्वर्टेंट अच्छा और उसके बाद देखो अब एक चीज बच्चो और समझ जो है मैंने एक फारूला और ही बताया था आपको अगर आपको थोड़ों से ध्यान होगा हमने पड़ा था वन प्लस कॉस्ट थीटा क्या होता है था यहां दा रहा है वन प्लस कॉस्ट थीटा होता था बच्चो तू कॉस्ट स्वार थीटा बाइटू है ना और एक एक बच्चो ने फारूला और पड़ा था साइन थीटा का तू एक होता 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 है तो बहुत ध्यान से समझना ना साइन थीटा के लिए क्या फार्मला पढ़ागा हमने तू साइन थीटा बाइटू कॉस थीटा बाइटू तो बच्चो ये तीन फार्मले को आप अच्छे से यादी कर लो क्यों क्यों कि ये बहुत ज़्यादा यूज होते हैं इंवस्टिग्मेट्री में भी अभी आगा खरखेंगी ठेंटीटा तो ये वो जाएगा वन प्लस एन फैल खीन स्कारब तरह श्राएट नसंवान एकस ये लिगा पर रिकेंटिता शेसी त्सटीक्टिटा होगया तो बच्छो क्लास टेंथ में फ़र्मläबारा दा यादे यादे वन प्लस टैनस पर थीटा वार्ग 1 plus tan square theta is what? sec square theta, है ना? यह तो class 10 तो महीं पढ़ रहा है तो यह हो गया, तो 4 sec square theta minus 1 divided by tan theta ठीक है? तो बच्चो यहो, sec square theta, यह square से root खतम, तो कितना बचेगा? यह बचेगा, tan inverse, यहाँ बचा, sec theta minus 1 upon tan theta यह चीद बचेगे ने बचेगे? चीद है अच्छा उसके लाग में देखू, है ना? दिहान से देख लो, इंदर कड़ देता हूँ तो यह कितना बचा है? tan inverse देखो, sec theta minus 1 क्या मैं sec को ऐसे लिख सकता हूँ 1 upon cos theta minus 1 और यहाँ पर tan दिये, मैं टैन को मैं लिख सकते है sin theta upon cos theta ऐसे लिख सकते है, ठिक, अच्छा तो अब देखो दियान से ना? यह आप note कर ले ना? इसको मैं हटा देता हूँ ना? यहाँ पर देखो दियान से अब यह कितना आएगा? अब देखो बच्चोग हम इसको ऐसे लिखते हैं, tan inverse cos और यह दिया है 1 इसके नीचे कुछ भी नहीं तो cos theta 1 का LCM लिया तो वापस हमें कितना मिल गया? cos theta तो यह कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा 1 minus cos theta यह समझे मैं है न? LCM दिया और नीचे दिया है sin theta upon cos theta ठीक है? अच्छा अब देखो बच्चोग यह cos से यह cos खतम, कितना बच्चा? यह बच्चा tan inverse 1 minus cos theta upon sin theta इतना है न? अब यहीं चीज़ मैं आपको सम्झाना चाहा रहा था यहां से देखी लिजे है नहां पर यहां पर ध्यां से देखी लिजे है 1 minus cos theta, 1 minus cos theta, क्या लिखूँगा 1 minus cos की देखा पर? 1 minus cos की देखा लिखूँगा 2 sin square theta by 2, है न? इसी लिए मैंने का देखी फामूल अच्छा से याथ कर लो, ठीक है बच्छोग यहां लिख लिए, tan inverse, 1 minus cos की देखा क्या आगया? 2 sin square theta by 2, अपॉन, sin theta की देखा, sin theta की देखा, क्या फामल होगेगा? यह हो जाएगा, 2 sin theta by 2 cos theta by 2, इतना हो गया? आप देखो बच्छोग यह 2 से 2 खतम, यहां sin square है, तो देखो यह sin square, एक sin से 1 sin कर देखा, तो कितना बच्छा? यह बच्छा tan inverse sin theta by 2 divided by cos theta by 2, इतना क्लियर होगा? ठीक, अच्छा, अब देखो बच्छोग हमें यह भी मालूम है कि साइन बटे कॉस्ट क्या होता है, tan inverse x, ठीक है? यह बात समझ भाएंगे? तो यह इसका answer हो गया, ठीक, और यह हम कब कर पाएं? यह पता है, देखो, ऐसे आप देखोगे, इसमें कुछ ना कुछ पुट करना है, तो आप क्या समझ पाओगे कि क्या पुट करें? लेकिन अगर आपको यह पता होगा, कि अगर क सिक्स में आते हैं, बच्चो, ध्यान से देखो, इसमें में देखो, याद देखो, क्या दिया हो, वन अपॉन रूट x स्कार माइनस 1, ठीक, तो बच्चो और आपको याद होगा, यह भी मैंने बिताया है, कि अगर कभी ऐसी कंडिशन भी ले, x स्कार माइनस a स्कार, ठीक, यह पुट करते हैं, याद आया कि नहीं आया, ठीक है, तो अब देखो, हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं, x की लिगापर क्या पुट करतूं, sec theta यह पुट करते हैं, जो भी आप बता, जो वो sec से कर देएं, sec से कर देते हैं, ठीक है, हम यहाँ पर लिखेते हैं, put, x is equal to a, सकते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे, x is equal to what, sec theta, यह से किदर आएगा, sec inverse x is equal to theta, ठीक है, यह बहुत आसान है, आप अराम से कर सकते हो, ठीक, अच्छा, तो अब देखो, हम यहाँ पे पुट करते हैं, तो यह से हो रहाएगा, tan inverse one upon x की लिगापर क्या आएगा, x की लिगापर आएगा, sec square theta minus one, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो बच्छो, हमने इपढ़ाए न, sec square theta minus one, बराबर, यह तो पढ़ाए यार, class n में, sec square theta minus one, बराबर, tan square theta, तो इसकी लिगापर क्या आजाएगा, इसकी लिगापर आजाएगा, तो यह रहाएगा, तो यह दो रूट खतम, तो यह कितना बचा, tan inverse one upon tan theta, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, अच्छा, आप देखो बच्छो, यह one upon ten को में वालू, one upon ten कितना होता है, one upon ten होता है, cot theta, ठीक, अच्छा, बेक्छी लिगाप, मैं cot of tan बढ़ाना चाहता हूं, कैसे बढ़ाएगा, ऐसे नहीं, one upon ten ध्यान चे देखो, हमने class 10 में एक formula बढ़ा था, अगर आपको ध्यान होगा, कि tan 90 minus theta is what, cot theta, ऐसे पढ़ते हैं, tan 90 minus theta बढ़ाबर cot theta, और 90 को हम क्या लिख सकते हैं, पाई by 2, ना, radial में चलते हैं, तो पाई by 2 minus theta, तो इस cot की देखाव पर, cot theta की देखाव उपर क्या लिख सकते हैं, tan pi by 2 minus theta, बोलो, लेख सकते हैं न, तो चलो भाई, यहां पर लिख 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 हैं, tan inverse, तो यह हो जाएगा, tan pi by 2 minus theta, ठीक हैं, पाई by 2 minus theta, अब देखो, यह tan से tan inverse खतम, यह खतम, तो कितना होगा, पाई by 2 minus theta, तो यह आपका answer हो गया, अच्छा, यहां पर यह चीज़ आप देखो, theta, theta कितना है, second inverse x को हैं, यहां पर कहले है, second inverse x को हैं, तो यहां पर लिख लिख लो, ठीक है, इसको भी लिख लिख लो तो यह हो गया, pi by 2 minus theta यह पर आ गया, second inverse x, ठीक है, अब यह कंब दी हो गया, ओके, जहां पर x क्या है, mod x greater than always 1, ठीक है, सात्रों कोशन देखो बच्चु, ठीक, अच्छा, देखो बच्चो, अभी मैंने आप लोगों को, question number 5 ने एक formula बताया था, यहां बढ़ा है, one minus cos x, कि 2 sin square x y 2 और 1 plus cos x क्या पता है था 2 cos square x by 2 वाई चीज़ देखो यहाँ वाई चीज़ दी विए दीए कि नहीं दी है अगर फार्मला आपको पता है तो आपको से लगा हो कि है ला फटा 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 लगा सकते हो तो फटा बन मानस कॉसे की दिखा पर इंक्या लिखेंगे है हम लिखेंगे 2 sin square x by 2 divided by 1 plus cos की दिखा पर क्या लिखेंगे 2 cos square x by 2 ऐसे हो ठीक अब दो को चो यह 2 से 2 अब दो को यह square से रूट करता है यह square से रूट करता है तो कितना है यह tan inverse tan x by 2 है ना यह बचा अचा अब दो चो यह tan 10 से 10 inverse भी कतम 10 से 10 inverse खतम तो बचा कितना x by 2 ठीक तो यह बारा answer हो गया ठीक है दो को सब आसान है ऐसा कुछ नहीं कि जो आपको नहीं आएगा अचा मुस्किल लगा राइटिया बताओ इसमें है ना सब अलोगा ही तो बस आगर आपको formula बताओ तो question कभी गलत होगा यह नहीं चाहें जो होता है ठीक है आपको अच्छा लेगो बच्छो ठीक देखो द्यान से क्या करना इसमें है ना ठीक है इसको भी सॉल्व कर लेते हैं अच्छा बच्छो एक बात आप बहुत अच्छे से द्यान रखना ठीक है मैं यहाँ बताता हूं जब कभी भी आपको ऐसी condition लिए cos x minus sin x divided by cos x plus sin x तो याद रखना ये क्या फार्मुला बन जाएगा ये फार्मुला हमेशा tan pi by 4 minus x ऐसे आयाता हूं अभी कैसे आया मैं बताता हूं और अगर यही चील उपर प्लस थी हो ऐसे लिए cos x plus sin x divided by cos x minus sin x तो उपर माइनस नीचे प्लस तो ये क्या बन जाएगा ये बन जाएगा ये बन जाएगा tan pi by 4 plus x तो कभी एगर आपको कोशन बहुत फास्ट करना हूं तो आप फटा-फटा ऐसे कर सकते है तो अब देखो ये इस पूरे की लिगा प्रिम 10 pi by 4 minus x लिख सकते हैं लेकिन कैसे मैं बताता हूं देखो यहां पर जो दिया हूँ है इसको पले हाँ एसे हम अब ह्याँक से दिवाइड कर दिया एक से कहां मैंने कुमाइन च्यों मैंने किया्ननाइक पिए यह वह इचित मैंने यहां भी की, कॉस एक्स अपॉन कॉस एक्स, यह हम कर सकता है न, कोई दिक्कत तो नहीं है, इसमें आराम से हम कर सकते हैं, ऐसे हमने कर लियां, ठीक, अच्छा, तो अब आप एकची नोटिस करो, बच्छो यह वह से कॉस खतम, आप, तैन एक्स, हो गया कर नहीं हो गया, ठीक, अच्छा, आप मुझे बताओ, वन, किसकी वेलू होती है, टैन में किसकी वेलू वन होती है, तो अगर आपको पता होगा, टैन पाई वाई वाई फोर बराबर वन होता है, एक दिवाईडेड़ वाई, बच्छो यह टैन एक्स है, अगर मैं इसके साथ इन्टू वन लिख दू ऐसे, द्यांसलों, और अगर मैं इसके साथ इन्टू वन लिखूं, तो कोई फ़रक पड़ेगा, ठैन एक्स इन्टू वन रहेगा तो टैन ही न, तो यहां पर देखो मैं वही चीट करना चाहरा हूं कि यह तो ऐसे रहा 10x और इस 1 की देगा फिर से मैंने लिख दिया क्या आप तो यह क्यों किया इसका है रिजन बहुत इंपोर्टन अवही समझना आपको आप ध्यान से देखो टैने माइनस थैंगी अपन वन प्लस थैंग अन्वी आपको याद होगा तो इस पूरे के लिए इस पूरे के लिए इस पूरे के लिए अजिए आफक लिए अगया? यह अगया रिखेंगे इस पूरे के लिए अगया आपगा ध्यान से देखेंगे यह चीत मैंने बताए कि इस पूरे को सॉल्ट करोग तो कि गया, पर दो कि आपको पता है तो आप डारेट को ये लिख सको तो ये, पिछ जो फिर के लिख सको हो, आप है ना इसको ये लिख, अब दो ये था को ये टैंज है को अंग शे लिख पाई माई फूर मैसे को हो ये आपका क्या हो जा शेक? सब्सक्राइब करते हैं एक्स की लगापर एक्स की लगापर हम हमेशा यहां नहीं करते हैं तो अग्स की लिगापर ने चाहिक लिए हैं इस अपन इस अपन में तो यह सो जाएगा एक्स अपान एक इस इक वर टू साइन थीटा और मैं साइन गोदर बेज दू साइन इंवर्ड एक्स अपान एक इस इक वर्टी टिटा बोलो जब्दी इसे बोलो ना होगा कि नहीं होगा अब क्या कर सकते हैं ठीक सब्सक्राइब करते हैं करते हैं तो यह होगा टांग नवर्स एक सी लिगापे एक सी लिगापे लिगापे चोँ वापस क्या लिखांग एक सी लिगापए एसक्वाइर साइन इसक्वाइर थीटा ठीक है यह होगा ठीक अच्छा आब एक चीव देखिए अगर आप ध्यान से त्यान इंवर्स यह तो ऐसी रहा यहां पर देखो, दोनों जगा मैं A common ले सकते हैं, यहां पर, A square अगर मैं common लोगा, तो यहां पर क्या बचेगा, 1 minus sin square theta, ऐसे तो बचेगा, यहां से देखो, इन दोनों मैंने A square common ले लिया, ठिक, अच्छा, अब इस चीद ध्यां से देखिए, यह A square है, यह root में है, जब इस बहार आएगा, तो A बचेगा ना क्यों बचेगा, यह ऐसे बढ़ाएगा, 10 inverse A sin theta upon, यह A बहार आगया root से, अंदर बचा, 1 minus sin square theta, ठिक है, और हमको यह भी मालूम है, कि 1 minus sin square theta पराबर, पॉस square theta, अच्छो, यह A से खतम भी हो गया, तो यह बचा, sin theta upon, यह कितना हो जाएगा root में हो जाएगा, cos square theta, आप देखो यह square से root खतम, तो कितना बचाएगे, यह बचाए, tan inverse, sin upon cos, sin theta upon, cos theta, हमें पता है, sin बटे cos क्यों होता है, sin बटे cos होता है, tan, यहाँ पर में लिख देता हूँ, tan theta, आप देखो tan से tan inverse खतम, tan से tan inverse खतम, तो बचा कितना, theta, और ध्यान से द inverse x upon a, ठीक है, यह हमारा answer हो गया, ठीक, समझ बाया, दैसमा कोशन देखो बच्छो, ठीक, इसमें देखो गया करना है, ठीक है, अच्छा, इसमें एक चीज़ बच्छो लखो यागर, देखो, इसमें हम लोगोने class element में फार्मूला पढ़ा है, क्या फार्मूला पढ़ा है, इसमें जरादर सब फार्मूले ही लग रहे हैं, और वो सारे फार्मूले लग रहे हैं, जो आपने class element में पढ़े हैं, जैसे बहुत-बहुत सोचते हैं, कि first year is a rest year, उनको पता चलता है rest year क्या होता है, ठीक, तो आप समझ रहाता है, क्यों क्लास 11 में, देखो 12 जो है, 12 के ज तो यहां पर देखो, हमने इस फार्मूला बढ़ा ही बच्चो, tan 3 theta को आप में ऐसे बहुत दों को पता होगा, और बहुत दों को नहीं भी पता होगा, यादा है, क्यों है, तो मैं इसका फार्मूला बढ़ा ही बच्चो, क्या बढ़ा है, यहां ने बढ़ा है, 3 tan theta minus tan cube theta upon upon 1 minus 3 tan square theta, यह फार्मूला हम पढ़े थे class 11, ठीक है, यादा रहा कि नहीं आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है, तो बहुत बात ने, अब यह देख लो, ठीक है, और जिसको यह पता है, वो यह कुशन लगा लिगा है, ठीक है, तो यह सब trigonometry ने दिये थे, इन्वर्स trigonometry है ना, sorry, trigonometric function class 11, chapter number 3 रहा है, उसमें है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर यह जो x दिख रहा है, ध्याँ चो देखे, let x is equal to a tan theta, मैंने ऐसे माल लिगा, ठीक है, अब बचो a को मैं नीचे देश लेता हूं, तो ऐसे हो जाएगा, जैसे भी इसके पहला रहे question में किया था, x upon a is is equal to tan theta, और जब tan धर आया, तो कितना हो गया, tan inverse x upon a is equal to theta, तो theta की value मिल देखे, ठीक है, तो आप बच्चे को हम यहाँ पर put करते हैं, तो हम यहाँ पर put करेंगे, तो कितना हो रहाएगा यह, tan inverse 3a square, x की दिखावा पर कहा लिग देखे, a tan theta, a tan theta, minus x cube, यानि, a cube tan cube theta, यह बात समरे आई न, x की दिखावा है, तो इस पूरे का भी cube हो गया, ठीक है, अच्छा, अब divided by a cube, a cube minus 3a, फिर x square, तो x देखावा पर a tan, तो इसका भी a square हो रहा है, तो यह हो रहाएगा, a square tan square theta, अब एक चीज़ देखों, यहान पर a square हो रहे है, a square और a, कितना हो गया, a cube हो गया, तो डारेक लिखते हैं, a cube, यहान पर a square into a, कितना हो गया, a cube, ठीक, यहू हो गया, तो यह सो जाएगा, AQ ठी, क्या बच्छेगा, जो बच्छा उसको लिखिला, कितना बच्छा यहां पर 3 tan theta, 3 tan theta, 3 tan theta, माईनस, tan cube theta, ज्यांते यहां बच्छा अ थी, यह निकाल दियाँ, अच्छा, वहीं च्छेगा, यहां पर नीचे भी, AQ यहां भी फॉआ मगा लियाँ, तो यहां कितना बच्छे को, one minus, यहां से एक निकल लिया, तो बच्छा, three tan square theta, ठीक है, three tan square theta, ऐसे बच्छा, इतना समझ भाए है, अब दोखो बच्छो, यह तो कड़ गया, तो कितना बच्छा हो, tan inverse, यह पूरा बच्छा, तो ध्याल जे देखो, यह पूरा किसका फार्मु लगा टाल ठीटा है ना ऐसा रिखनेगे तो यह तर्षेटा हेटा ऑर थीटा कतना था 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 एकस बाई गाई मारे ओड़ेटा कितना आर इंवर्स एकस बाई एक तो यह आका का एकस्वाई यह का इसमें क्या दर्माएं हमें इसमें पताना है इसकी वैल्यू है ना फाइंड की वैल्यू ठीक तो यह भी बहुत असान कोस्ट है अच्छा अब यहां पर एक चीज़ देखो बच्छो पहले एक चीज़ बच्छो यहां पर दिया है 1 by 2 अब मुझे आप बता सकते हो कि साइन मे हमें किसकी वैल्यू होती 1 by 2 हमें पता है साइन 30 डिगरी इस वर्ट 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 होता गी नहीं होता है और 30 डिगरी को हम लोग क्या लग सकते हैं 5 by 6 तो इस 1 by 2 की देखा पर क्या सकता है साइन 5 by 6 ठीक तो धेहां से बेखो यह कोशन मैंने ऐसे लिख लिए पूरा का साइन 5 by 6 ठीक है ऐसे न समस्क्राइब ग। इतना समझना है अब एक चीज़ दिखो ऑचाओ एक चीज़ देखो आप यहां पर ध्याहन से लिखो है क्या किया है यह साइन . के लिखा है यहां पर यहां पर आ 10 inverse, 2 cos, यह तो खताम हो गया, sine inverse से sine, तो कितना बचा? 2 pi by 6, ऐसे बचा, बचा कि नहीं बचा? मैं जब रिखो, याद, sine से sine inverse कट गया, यह 2 pi by 6 बचा, अब बच्छों, हमको इसको कट कर देते हैं, 2 से, तो यह बचाएगा 3, तो यह कितना आया? 10 inverse, 2 cos pi by 3, इतना बचा, और cos pi by 3, बच्छो, pi by 3 का मतलब होता है 60 degree, यादि, cos 60 degree की value कितनी होती है? cos 60 की बचा होती है, तो sine 30 की होती है, यादि कितनी? 1 by 2, तो मैं याद लिखेंगे 10 inverse, 2, इस पूरे की ड़लो, cos pi by 3, cos 60 degree, कितना हो जाएगा? 1 upon 2 हो जाएगा, अब देखो अच्छो, ये 2 से 2 खतम, तो कितना बचा? ये बचा tan inverse 1, आप मुझे बचाओ, 1 किस की value होती ही 10 में? 45 की होती है, 45 को pi by 4 लिख सकते हैं, तो tan inverse इस 1 का मैं किया रिखेंगे? 10 pi by 4, ऐसा लिख सकते हैं, अब चो ये 10 से 10 खतम, 10 से 10 inverse हैं, तो ये कितना बचाओ, पाई बचाओ, तो ये होगया answer, 12 number question, देखो बच्चो हैं, काफी आसान साला लें, देखो, और बहुत थी एकदम, फुलुजा सवाल दे दिया, कुछ नहीं है, अगर आपको पता होगा, ध्यान से देखो, हमने एक फार्मुला बढ़ा हैं, tan inverse x, plus quad inverse x, is what, pi by 2, मालूम है कि नहीं, हैंना, बस वहींची आप देखो, tan inverse है, plus quad inverse है, तो इसकी रिखा क्या जाएगा, इसकी रिखा जाएगा, इस पूरे की रिखा प्या जाएगा, pi by 2, अब pi by 2 का रदल 90, तो quad 90 कितना होता है, 0, तो इसका answer क्या हो गया, 0 हो गया, बात समझ मैं कि नहीं, तो बच्चो यहाँ तकि कुस्चन अच्छे से प्रक्टिस करो, solve करो, अच्छे से लगाओ, कोई डाउट हो, हमसे पूछो, हम हाय काय के लिए, आही बात समझ मैं, तो बच्चो, समझ माया सब आपको, और अगर कोई भी डाउट रहे गया हो, कोई भी डाउट रहे गया हो, कमेंट करके आप जरूर पूछना, ठिक, इसक काची करो, कमेंट भी डाउट जरूर, खर सकत्वणार, बच्ब कि लोग।